पंजाब, the land of Sikh gurus दुस्तों, पंजाब हमारे देश की एक ऐसी स्टेट है जो हमारे देश की वनवदी वेलियस स्टेट मानी जाती है और नीतियायोग इस बात की पुष्टी खुद करता है और Indian Agriculture Industry में पंजाब एक काफी important role play करता है क्योंकि by agriculturely ये हमारे देश की वनवदी रीचर स्टेट मानी जाती है और तो और ये एक ऐसी स्टेट है जहाँ पर 100% villages रोड से connected है तो आप कैस सकते हैं कि रोड कनेक्टिवडी पंजाब में काफी बहतर है लेकिन इस स्टेट का जो growth and development है उसको next level पर जाने के लिए यहाँ पर कुछ mega purchase plan किये गए है तो चलिए उन पर नजएट डालते हैं नमबर वन अमरीज सर जामनगर एक प्रस वे एक under construction 426 lane एक प्रस वे है जो कि around 1257 किलोमेटर लंबा होगा यह एक प्रस वे बहुत greenfield and brownfield होगा जो कि पंजाब के कपोर्था डिस्टिंग में देडली अमरीज सर कट्राइक प्रस वे से स्टार्ट होगा इसके बाद गोईंदवाल साप, सुल्तानपुर लोधी, मोगा, बठिंडा, मंडी डाबवाली, हनुमानगर, सूरतगर, बिकानेर, नागोर, जोधपूर, बार्डमेट यहां से होता हुआ गुजराद जामनगर में जाकर टर्मिनेट होगा और इस तरह यह एक्पिस बे पंजाब में बठिंडा रिफाइनरी, रादिस्थान में बाड में रिफाइनरी और जामनगर में रिलाइंस की रिफाइनरी को क्लेक्ट करेगा 80,000 क्लोड इपी स्पैंड करके हमारी भारत सरकार की भारत माला प्रुजना के अंतरगत इसको बना कर कंप्लीट किया जा रहा है और जब एक बार यह बन कर तयार हो जाएगा तो अमरी सर से जामनगर के बीच में यह डिस्टन्स है वो 1,430 किलोमेटर से कम होकर 1,257 किलोमेटर कर रहा जाएगा और वहीं इनके बीच में वो ट्रेवलिंट टैम है वो भी 26 सार से कम होकर 13 आस तक कर रह जाएगा और प्लानिंग यह की गई है कि 2025 तक इसको उपन कर दिया जाए नमबर दो लुधियाना इंटरनैशनल एरपोट दोसों लुधियाना पंजाब की बेगजेस इंजर्शन से चिप मानी जाती है और यहाँ पर एक इंटरनैशनल एरपोट को लेकर जो डिमांड है वो काफी लंबे समय से की जारी है और ये जो डिमांड है अब ये complete होते ही देखने को मिल रही है क्योंकि हलवाडा Air Force Station जो की लुधियाना में ही है यहाँ पर एक international airport बन कर तयार हो रहा है स्पेसिफिकल इस प्रोजेक्ट के अंतरगत एक न्यू टर्मिल वो बना कर complete किया जा रहा है जो की हलवाडा Air Force Station पर ही बनेगा और 2000 स्कूर मिटर की एरिया में इस टर्मिल बिल्डिंग को set up करने का काम स्टार्ट हो चुका है 46.91 क्लोड पी spend करके हमारी airport authority of India और पंजाब government दोनों मिल कर इसको complete करेंगे और जून 2022 तक इसकी जो interim building होगी वो बन कर तयार हो जाएगी नमबर 3 दिल्ली अमिरी सरकाटरा expressway दोसुद दिल्ली अमिरी सरकाटरा expressway एक और under construction expressway है जो की पंजाब state से होकर गुजरेगा original यह जो expressway है यह हरयाना के जजज़ डिस्टिक में जसुर खेड़ी विली से स्टार्ट होगा जिसके बाद में रोतक, सोनिपत, जीन्द, कैथल इन सभी डिस्टिक से होता हुआ पंजाब में एंटर करेगा और वहीं दूसरी सपर रोड नकोदर से कटरा की और चली जाएगी ओवार आली जो expressway होगा यह फोर लेन का 670 किलोमेटर लंबा express वे होगा जिसका construction वर्क दो फिज़ेज में बाढ़कर किया जा रहा है फेज वान दिल्ली से अमरी सरतक होगा और वहीं जो कटरा वाल इस्टैच होगी वो फेज टू के अंतरगत बनकर तयार होगी करने दोसरी प्रोजेट के लिए पंजाब स्टेड में जो लेन्ड अपकोजिशन का काम है वो स्टार्ट हो चुका है तो दोसों यह कुछ में प्रोजेट्स है जिनके बारे मैंने आपको बता दिया है इतके अला पंजाब स्टेड के लिए और भी बहुत सारे मेगा प्रोजेट्स प्लान किये गए हैं जिसमें से कुछ अंडर कंश्रक्शन है कुछ अप्रूव हो चुके हैं और कुछ प्रप स्टेंड अमरीशर चंडिगड हाइपर लूप मुकेरिय तलवाडा न्यूरेल लाइन कपूर्थला मेडिकल कोलेज होश्यारपूर मेडिकल कोलेज बायो टेकनोलोजी पार्क मोहाली प्लास्टिक पाक संगरूर इंडस्ट्रिल पार्क खन्ना अमरीशर बठीन्डा एक्स संगल अब धार्क प्लास्ट बाया पास इंटे क्रेडगड मैन फ्यक्रिक्रिक्स क्रेण प्रेज्ट्र चापूर खंडी हैडरणड एक्स प्रोजेक्ट फिरहोश पूर एथहनल प्लाट प्तयाला एथहनल प्लाट्ट ेस wordt फ INFरोर जालंदर बाइपास अमरीसर एयररपघ अक्सपांशन पठान कोड अजमेर एक्सपस्वे दिल्ली अमरेसर हाइस्पीर रेल कोईडोर लुधियाना रूप नगर एक्सपस्वे ग्रेटर मोहाली एरिया डिवलम्मेंट एक्सपस्वे आई टी कैंपस सेस नगर दोस्ति ये कुछ मेन प्रोजेट्स हैं जो की पंजाब सेड के लिए प्लान किये गए हैं और आने वाले समय में फोर शोर ये प्रोजेट्स पंजाब सेड की जो इंडस्ट्रिल लुक है उसको करेंगे तो दोस्तों आज की वीडियो में बस इतना ही अगर वीडियो पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक करें चैनल को करें धर्निया वाग का वीडियो को देखने के लिए